Hello students, welcome back to my channel. Students, मेरे चैनल अंदर जोश में आप सबका एक बार फिर से हार्दिक स्वागत है। स्टूडेंट, जैसे कि आपको पता है कि हमने अपनी पंजाब हिस्ट्री की प्रिपरेशन स्टार्ट की हुई है, जो कि हमारी पंजाब टेट के लिए बहुत ही बेनिफिशियल रहने वाली है। कुछ ही डेज़ रह गई है स्टूडेंट्स, पंजाब टेट भी की डेट भी अब आने वाली होएगी। और मेरा ये मानना है कि एग्ज़ाम की वेट करने से बेहतर है कि हम अपनी प्रेपरेशन पहले से ही रेडी रखें, ताकि जब भी एग्ज़ाम आए तो उस टाइम पे हमें ना ही बर्डन महसूस हो और हमारा सारा कंटेंट ईज़िली क्लियर भी हो जाए। इसीलिए मैं आपके लिए daily to daily Punjab history के थ्योरी लेक्चर्स लेकर आ रही हूँ, जिसमें मेरी पूरी कोशिश रहती है कि आ, ये सारे के सारे जितने भी नोट्स हैं आपके हर एक एग्ज़ाम में काम आ पाए। और इसलिए पंजाब हिस्ट्री तो स्पेशली पंजाब टेट के लिए बेनिफिशियल रहती है, ठीक है। तो ये काफ़ी शॉर्ट फॉर्म में मैं आप सबके लिए शॉर्ट डिटेल में लेकर आती हूँ, ताकि इजीली सबको समझ में आ जाए। क्या हो जाता है स्टूडेंट्स, जब लेंथी वर्क कई बार देखते हैं तो वो बोरिंग फील करते हैं। तो बस ये पॉइंट टू पॉइंट में चीज़ें रहती हैं, ताकि जो एग्ज़ाम में आने वाली चीज़ हो, हमें बेहतर है कि हमें वो ज़्यादा अच्छे से रेडी होनी चाहिए हमारी, ठीक है। तो आज की क्या वीडियो रहती है स्टूडेंट्स, इसीलिए आज की वीडियो हमारी रहेगी गुरु अमरदास जी से रिलेटेड, जो कि सिखों के तीसरे गुरु थे, उनके बारे में हम आज डिटेल में करेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले जिन भी स्टूडेंट्स ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए एंड सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिए। क्या रहेगी आज की वीडियो गुरु अमरदास जी के बारे में, जिनकी टाइम पीरियड की टाइमलाइन क्या है, 1552 टू 1574 तक की। गुरु जी का इनका जन्म कहाँ हुआ, सॉरी कब हुआ, पाँच मई चौदह सौ उनासी, यानी कि फाइव मई फोर्टीन सेवेंटी नाइन को। कहाँ, वासर के, जो कि अमृतसर के पास है। इसके अलावा इनके पेरेंट्स, पिताजी कौन थे, तेजबान इनके पिता थे। और ये जाति किस जाति से रिलेटेड थे, ये खत्री जाति के थे। जैसे गुरु नानक देव जी बेदी जाति के खत्री थे और ये खत्री जाति के थे। बचपन इनके धार्मिक मत को देखा जाए तो वैष्णव मत से ये संबंधित थे, ठीक है। यानी कि इनके जो पेरेंट्स थे वो विष्णु पुजारी थे। यहाँ से क्वेश्चन निकलता है कि गुरु अमरदास जी किस मत से संबंधित थे, तो ये वैष्णव मत से ही संबंधित थे। इनकी इनका विवाह 24 वर्ष की आयु में देवी चंद की पुत्री राम देवी के साथ हुआ। कब हुआ? 24 वर्ष की आयु में हुआ। और इनके दो इनके जो बच्चे थे, दो पुत्र और दो पुत्रियां थी। पुत्रों के क्या नेम थे? बाबा मोहन और बाबा मोहरी, और पुत्रियां थी बीबी दानी और बीबी बानी। ठीक है, ये सिख धर्म के अनुयायी कैसे बने उनके उस चीज़ के बारे में हम डिटेल में करेंगे। ये तो थे वैष्णव मत से संबंधित, लेकिन सिख धर्म के अनुयायी ये किस तरीके से बने? गुरुजी ने बीबी अमरो से वाणी सुनकर अनुयायी बने। इन्होंने अब सिख धर्म की वाणी या गुरुओं की वाणी किससे सुनी? बीबी अमरो से सुनी। ये उस वाणी को सुनकर ये सिख धर्म के अनुयायी बन गए। कितनी एज में? बासठ साल की आयु में, यानी कि जब सिक्सटी टू इनकी एज थी तब ये सिख धर्म के अनुयायी बने। ठीक है, इसके बाद 11 साल सेवा करने पर ये 16 मार्च पंद्रह सौ बवंजा को गुरु गद्दी पर बैठे। यानी कि गुरु गद्दी पर बैठने से पहले इन्होंने कितनी देर सेवा की? 11 साल सेवा की। और जब ये गुरु गद्दी पर बैठे तब इनकी एज क्या थी? 73। यहाँ से ये क्वेश्चन निकलता है कि गुरु अमरदास जी जब सिख धर्म के अनुयायी बने तब उनकी आयु कितनी थी? तो बासठ वर्ष थी। तो अब वो गुरु सॉरी जब वो गुरु गद्दी पर बैठे तब उनकी एज कितनी थी? सेवेंटी थ्री थी। इसके अलावा स्टूडेंट्स इन्होंने गोइंदवाल बाउली का निर्माण भी करवाया, जिसमें चौरासी सीढ़ियों का निर्माण करवाया गया। ये गोइंदवाल बाउली का निर्माण कब से कब तक चला? पंद्रह सौ बवंजा से लेकर पंद्रह सौ उनासठ तक, यानी कि फिफ्टीन फिफ्टी टू से लेकर फिफ्टीन फिफ्टी नाइन तक गोइंदवाल बाउली का निर्माण होता रहा, यानी कि इसकी कंस्ट्रक्शन चलती रही। ठीक है, जिसमें टोटल कितनी सीढ़ियां हैं? चौरासी सीढ़ियां हैं। यहाँ से क्वेश्चन निकलता है, कई बार एग्जाम में आपको देखने को ये क्वेश्चन मिलेगा कि गोइंदवाल बाउली का निर्माण किसने कराया, तो वो गुरु अमरदास जी ने ही करवाया था। इन्होंने वाणी की रचना की तो इनके नौ सौ सात शब्द, नौ सौ सात शब्द जो हैं वो इनके द्वारा रचित हैं। मंजी प्रथा, अब मंजी प्रथा प्रचार करने के लिए बाईस मंजियों की स्थापना की और प्रत्येक के लिए एक मंजीदार था। यानी कि यहाँ से ये क्वेश्चन है कि मंजी प्रथा की स्थापना किसने की, तो गुरु अमरदास जी ने की। ये मंजी प्रथा क्या चीज़ थी? आ, हर जगह जाकर प्रचार करने के लिए बाईस मंजियाँ बनाई गई, यानी कि ग्रुप को नेम दिया गया मंजी, जिसमें क्या होते थे, जिसको हेड को क्या नेम दिया, उनके मंजीदार नाम दिया गया। इसके अलावा उदासी मत की स्थापना बाबा श्रीचंद जी ने की। ये क्वेश्चन निकलता है कि उदासी मत की स्थापना किसने की, तो वो बाबा श्रीचंद जी ने की। अब गुरु अमरदास जी के समकालीन कौन थे? गुरु अमरदास जी के समकालीन अकबर थे।
अकबर था, यानी कि ये गोइंदवाल में इससे मिला, गुरुजी से मिला अकबर। कब मिला? पंद्रह सौ सतासठ में, यानी कि 1567 में अकबर गुरु अमरदास जी से कहाँ पर मिला? गोइंदवाल में मिला। ठीक है, अब इस टॉपिक से भी काफ़ी क्वेश्चंस निकलते हैं। इसके अलावा गुरुजी के आगे उत्तराधिकारी कौन थे? भाई जेठा जी को इन्होंने अपना उत्तराधिकारी बनाया, जो कि कौन थे? इनके जमाई थे। इसके अलावा गुरुजी ज्योति जोत कब समा गए? फर्स्ट सितंबर 1574 को गुरुजी ज्योति जोत समा गए। ठीक है, तो I hope कि आज की वीडियो भी आपको अच्छी लगी होगी स्टूडेंट्स। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब शेयर करना मत भूलिए एंड लाइक ज़रूर करिए। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.